हेलो एवरीवन स्वागत है आप सभी का हमारे आज के वीडियो में तो यार आज का वीडियो बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है जे इमेंस 2022 एस्पेरेंट्स के लिए क्योंकि आज अपन देखने वाले ऐसे टॉप 10 चैप्टर्स जिनका वेटेज काफी ज्यादा था मतलब यह जो एनलिसिस तयार किया गया है यह आपके यह मेंस 2021 के चारो अटेम्ट में जितनी भी शिफ्ट होई यानि कि टोटल हमारी 26 शिफ्ट होई थी तो उसके बेसिस पर यह तैयार किया गया है कि सारे अगर शिफ्ट का हम टोटल करें तो किस चैप्टर से जो सबसे आदा तयार किया गया है और हम दोनों ही क्लास के देखने वाले कि क्लास 11 के कितने चैप्टर से दें क्लास 12 के कितने चैप्टर से तो यह तो इन पर आपको खास फोकस करना चाहिए तो सबसे पहले हम देखते हैं क्लास 11 के हाइस वेटेस्ट टॉपिक्स तो यह आपके सामने लिस्ट बनी होई है देखिए मैकैनिक्स जो है वह एक बहुत ही इंपोर्डेंट पोशन भी बोला जाता है और कई सारे स्टुएंट्स को या थोई डिफिकल्टी इसमें फेस होत तो इसका वेटेज भी अच्छा रहता है ठीक है तो इसलिए और दियान से करके जाने हैं दूसरा जो मैकानिक्स का चैप्टर जो कि इंपोर्डेंट है वह लॉस आप मोशन तो यह दो चैप्टर्स तो कम से कम मैकैनिक्स में आपको करके ध्यान से जाना ही है बाकि जो 11 के स आपसे मतलब अपने highest greatest topics हो जाते हैं वो है अपना oscillation अगला है gravitation and thermodynamics तो यह जो पांच topics है इनसे आप expect कर सकते हैं कि लगबग एक question तो मतलब सबसे आई सकता है तो कि यह देखा गया था कि gravitation हो गया oscillation हो गया इनसे हर shift में एक question तो आई रहा था और कुछ shift में हो सकता है कि दो question भी आ जाए तो एक average लेके हमने बताया है कि आपको यह 5 chapters तो अच्छे से करके जा नहीं है अब हम class 12 के highest greatest topics की बात करें तो सबसे important होगी अपना current electricity then जो है semiconductors तो semiconductors से question लगबग हर shift में देखा गया था और साथ ही साथ modern physics का यह topic हो जाता है हमारा dual nature of matter तो यह भी बहुत जादा important था इससे भी कई बार shift में लगातार question देखे गए तो इन्हें मैंने combined form भी लिखा है क्योंकि यह दोनों ही chapters जो है बहुत छोटे है तो आप मिलके एक chapter ही उनसे मान सकते है फिर अपन alternating current जो है वह भी काफी ज्यादा important है electrostats तो बहुत ही मतलब 12th का most important chapter भी आप कह सकते है और ray optics तो कई लोगों को जो है optics मतलब ऐसे बड़ा लगता है तो ray optics तो कम से कम करके जाहिए ठीक है जादा important हो जाता है then semiconductor से question आता है dual nature of matter से भी कभी-कभी एक question आ जाता है तो यह भी अपन को दो question के असपास हो जाते बाकि यह जो तीन topics है इनसे अपन एक question लगबग हर शिफ्ट में देखने को मिली जाता है तो यह जो दस chapter हो गए आपके 11th के 5 और 12th के 5 यह मिला के लगबग आपको जो है 50% score दे सकते हैं आपके जेई मिन्स 2022 में तो अगर आप similar टाइप का analysis चाहते हैं अपने math और chemistry के लिए तो कमेंट में एक बार लिखके ज़रूर बदाईए अगर ज्यादा students जो है मांग करते हैं तो हम उस पर वीडियो जरूर लाएंगे और साथ ही साथ इस वीडियो को या शेयर भी करिए अपने दोस्तों के साथ और लाइक भी करिए ठीक है तो इसने हमें भी motivation मिलता है कि आपके लिए और बहतरीन content इस चैनल पर लगातार लाते रहें तो फिर मिलते अगले किसी नए वीडियो में नए शौट ट्रिक कॉंसेप्ट या स्टैटेजी के साथ तब तक आप लोग अपना ख्याल रखिए अपनी परपेशन जो रशे हो से करते रही है थैंक यू अव्रीवन